अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम NTS के पास पेपर हम डिस्कस करेंगे, जिनका ताल्लुक जो होगा वो सेकेंड ईयर फिज़िक्स के चैप्टर नंबर 11 Heat से होगा। तो हम कोशिश करेंगे कि वैसे इसके काफ़ी ज़्यादा एमसीक्यू आते हैं, तो हो सकता है कि मुमकिन तौर पर ये पास पेपर का सेशन जो है वो दो हिस्सों में जाकर तकसीम करना पड़े। तो आज के इस सेशन में हम बाकायदा 2016 से हम बाकायदा स्टार्ट कर लेंगे, जिसमें chapter 11 second year physics heat से रिलेटेड जितने भी एमसीक्यू जो NTS के पास पेपर में आ गए हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि हम जानते हैं कि लाइव वीडियो की नोटिफिकेशन स्टूडेंट तक पहुंचते हुए तकरीबन दो से तीन मिनट लगते हैं। तो एज़ यूजुअल आपको बताते चलें कि ये लेक्चर डॉक्टर अली असगर की तरफ से डिलीवर किया जा रहा है और ये हमारे YouTube channel Sindh Board Teaching से आप बराह रास्त देख रहे हैं। अगर आपने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आज ही आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें ताकि हमारी अपलोड करदा तमाम वीडियो की नोटिफिकेशन आपको खुद ब खुद रिसीव हो सके। इसी तरीके से अगर आप किसी मेडिकल या इंजीनियरिंग इसी तरीके से अगर आप किसी मेडिकल या इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम के हवाले से तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। याद रहे, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करने का तरीका है कि आप अपना नाम और अपने शहर का नाम हमें इस नंबर पर क्या करते हैं, सेंड करते हैं, तो हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप में क्या कर लेते हैं, ऐड कर लेते हैं। इसी तरीके से व्हाट्सएप ग्रुप के मुकाबले में कई गुना ज़्यादा अहमियत रखता है फेसबुक ग्रुप, जिस फेसबुक ग्रुप में बहुत सारे, आजकल तो कुछ दिनों से बहुत सारे एमसीक्यू जो हैं वो अपलोड किए जा रहे हैं और यहाँ साढ़े चार हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट जो हैं वो क्या हैं, इस ग्रुप में ऐड हैं। तो आप भी जो है वो लाजमी इस ग्रुप में ऐड हों और एमसीक्यू डिस्कशन का हिस्सा बने। याद रहे, एमसीक्यू जितना ज़्यादा डिस्कस करोगे आप उतना ही ज़्यादा, जितने ज़्यादा एमसीक्यू डिस्कशन होगी उतनी ही ज़्यादा आपके एप्टीट्यूड की तैयारी अच्छी होगी। तो जिन जिन बच्चों को लाइव वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो रही है वो जल्दी से जो है वो वीडियो को लाइक कर दें जल्दी से और अपने अपने शहर का नाम जो है वो लिखें। और कराची से ताल्लुक़ रखने वाले स्टूडेंट जो होंगे वो अपने अपने एरिया का नाम भी लिखेंगे। तो देखते हैं इस वक्त हमारे इस लाइव सेशन को कहाँ से देखा जा रहा है, जल्दी से कर लें ताकि जिन जिन बच्चों को नोटिफिकेशन रिसीव हो रही हो पता चले। तो अमजद खान इस वक्त कराची से, हमीदा कराची से, शिफा जो है वो इस वक्त लाड़काना से। 22 बच्चे इस वक्त बराह रास्त देख रहे हैं। वीडियो को लाइक करने वाला सिर्फ नौ स्टूडेंट हैं, ये बहुत बुरी आदत है, तो जल्दी से जो है वो आप लाइक करें।
बेटा ये टेस्ट ज़िंदगी भर छोटे मोटे चलते रहेंगे, फाइनल एप्टीट्यूड फाइनल टेस्ट की तैयारी करो बोर्ड की। तो यहाँ जहाँ टेस्ट देते हो वहाँ फिर ढंग से पढ़ा भी करो ना, तो वहीं जाकर टेस्ट की टेस्ट छोटे मोटे टेस्ट के लिए तुम लोग कहते रहते हो फलां टॉपिक करो फलां करो, तो बेटा जहाँ टेस्ट दे रहे हो वहीं से फिर दिल लगा के भी पढ़ा करो। हमारा टारगेट जो है वो बोर्ड का फाइनल एग्जाम है, ना कि आपके छोटे मोटे टेस्ट। तो जानवी इस वक्त बदीन से, कोमल इस वक्त जो है वो बदीन से, और हफ्सा जो है वो मीरपुर खास से। तो हैरत की बात है कि लड़कों के नाम से भी जो कमेंट आ रहे हैं उसमें भी कोई ना कोई फीमेल ही है। चले भाई, तो बदीन से इस वक्त जो है वो ज़्यादा स्टूडेंट जो है वो बराह रास्त हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आपके सामने जो है, एक मिनट थोड़ा सा मैं कैमरा फोकस करूं ताकि बोलना। तो आपके सामने जो है वो Dow University of Health Science 2016 से हम बाकायदा जो है वो आगाज़ करते हैं और हम तलाश करने जा रहे हैं फिज़िक्स के चैप्टर नंबर 11 का एमसीक्यू। तो हमें पहला एमसीक्यू मिल गया है। बीसवां एमसीक्यू जो है फिज़िक्स का, जो कि हीट से ताल्लुक़ रखता है। हमें कहा जा रहा है find the heat transfer to और from the system when a thermodynamic system undergoes a process in which its internal energy decreases by 300 joule, if at the same time 120 joule of work is done on the system. पांच ऑप्शन हमारे सामने जो है वो हमें दिए गए हैं। और एक बात याद रखना कि अगर मुझे डाउट हुआ कि कोई स्टूडेंट ऐसा है जो एमसीक्यू के आंसर रटे लगाकर बैठा हुआ है, पास पेपर की बुक उसके पास पहले से मौजूद है, और अगर ये फील हुआ कि वो रटे लगा के है, तो मैं उसके कमेंट को हमेशा के लिए हाइड कर दूंगा, ताकि वो बच्चे, क्योंकि अभी मैंने सवाल को रीड नहीं किया और जानवी और और बच्चों की तरफ से जो है वो आंसर आ गए, it's mean कि उन्होंने पहले से सवाल के जो है वो रटे लगाए हुए हैं, सॉल्व नहीं कर रहे और पूरे सेशन में जो है वो दूसरे बच्चों को सिर्फ कंफ्यूज करने का काम करेंगे। तो this is first and last warning कि बगैर सॉल्व किए पहले से रट्टू जितने भी बच्चे होंगे वो लाइव सेशन में हमेशा के लिए हाइड कर दिए जाएंगे। वो सिर्फ लाइव सेशन को देखा करेंगे, पार्टिसिपेशन नहीं करेंगे। तो इसीलिए मैं याद दिला याद दहानी करवाऊँ कि पहले बच्चों को सॉल्व करने का मौका दिया जाए, फिर आंसर में पार्टिसिपेट करें। तो लास्ट टाइम जानवी की परफॉर्मेंस मुझे बड़ी अच्छी लग रही थी, लेकिन इतना मैं बता दूं कि आज डाउट हो गया है मुझे कि ये पहले से रट्टे लगाकर आती है और लाइव सेशन में जल्दी आंसर देने की कोशिश करती है, क्योंकि सवाल आते ही जो है वो इस तरीके से इतनी स्पीड से मैं सॉल्व नहीं कर सकता जितनी स्पीड से आपने आंसर दिए हैं। It's total an indication कि आप रट्टा लगा कर आ रहे हो। चलें भाई, तो हमें कहा जा रहा है कि हीट को ट्रांसफ़र किया गया है एक थर्मोडायनेमिक सिस्टम में, इसकी इंटरनल एनर्जी जो डिक्रीज हो रही है वो 300 जूल है, और सेम टाइम पर जो वर्क डन जो हो रहा है, work done on the system कहा जा रहा है वो कितना है, 120 जूल। अब हमें पूछा जा रहा है फाइंड द हीट ट्रांसफर। तो मैं आपको जो है वो इसका सोल्यूशन बताता हूँ कि ये किस तरीके से हमारे पास ये सोल्व होगा। तो हमारे सामने। भाई सबसे पहले यहाँ हमें कहा गया है फाइंड द हीट ना, हमें हीट चाहिए। इसी तरीके से हमें कहा जा रहा है its internal energy decrease by internal energy जो इसकी डिक्रीज हो रही है, तो डिक्रीज इन इंटरनल एनर्जी के लिए हमें क्या करना होगा, डेटा में माइनस लगाना होगा। ये पहले से लेक्चर में बात डिस्कस हुई। इसी तरीके से work done on the system जो होता है वो हमेशा माइनस में होता है और बाय द सिस्टम क्या होता है, प्लस में। तो अब हमारे पास जो है वो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का फॉर्मूला है, डेल्टा यू बराबर है delta Q minus delta W. Delta U minus three hundred है, डेल्टा डब्ल्यू माइनस वन ट्वेंटी है, माइनस माइनस हो जाता है प्लस, वन ट्वेंटी यहाँ प्लस में, वहां जाकर माइनस। तो डेल्टा क्यू की वैल्यू हमारे पास जो है वो minus three hundred plus minus one twenty दोनों ऐड हो जाएंगे और हमारे पास डेल्टा क्यू की वैल्यू आ जाएगी माइनस फोर ट्वेंटी जूल, जो कि हमारे पास इस न्यूमेरिकल का आंसर है। तो ये न्यूमेरिकल समझ में आ गया आप लोगों को। तो ट्वेंटी का जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, डी माइनस फोर ट्वेंटी जूल। तो एक बात याद रखना, वो बच्चे जो सोल्यूशन पर ध्यान देते हैं वो सोल्यूशन पर ही ध्यान दें, जो रट्टा लगाते जा रहे हैं मैं आपको गारंटी से कहता हूँ, लास्ट ईयर भी हमने लाइव सेशन कंडक्ट किए थे जिसमें कुछ बच्चे जो हैं वो एमसीक्यू के रट्टे लगाकर लाइव में पार्टिसिपेशन तो उनकी बड़ी अच्छी होती थी, लेकिन बोर्ड में या फाइनल एप्टीट्यूड में उनका कहीं भी एडमिशन नहीं हुआ। तो इसलिए कह रहा हूँ समझने पर ध्यान देना है, ना कि आंसर के रट्टे लगाते जाना है आपने। तो इसकी टेक्निक समझ में आ गई कि पास पेपर में कैसे पूछा है, उस पर आपने ध्यान देना है। चले भाई, ओके भाई, 2016 में ही एक और एमसीक्यू भी इसी चैप्टर, देखो इस चैप्टर से तीन तीन चार चार एमसीक्यू आए हुए हैं हर ईयर में, इसीलिए जो है वो मैंने दो सेशन कर दिए, एक सेशन में सारे एमसीक्यू इसके कंडक्ट नहीं हो सकेंगे। तो 30, all the heat supplied to a system is converted into work in the dash process. जितनी भी हीट एनर्जी देते हैं वो कन्वर्ट हो जाती है वर्क में, कौन से प्रोसेस में। तो बदीन से एक स्टूडेंट ने जो है वो आंसर सी दिया है, बाकी स्टूडेंट शाबाश, कराची वाले बच्चों ओके भाई, जानवी ने ए कहा है, शिफा ने जो है वो सी कहा है, हफ्सा ने सी कहा है, सुमन गुल ओके, और बच्चों C is the correct answer. तो याद रखिएगा जितनी भी हीट एनर्जी देते हो और सबका सब वर्क डन में कन्वर्ट हो जाता है, वो प्रोसेस होता है आइसोथर्मल प्रोसेस। वो कौन सा प्रोसेस होता है, आइसोथर्मल प्रोसेस। बेटा आपका स्टाइलिश जानवी, आपका आंसर गलत है, अब इक्वेशन यहाँ साबित करने का कोई फायदा नहीं है। तो C is the correct answer, isothermal. याद रखिएगा मैक्सिमम वर्क डन जो होता है वो आइसोथर्मल में होता है। मैक्सिमम वर्क डन किस में होता है, आइसोथर्मल में। और अगर कहा जाए जितनी भी हीट एनर्जी दी गई है वो सबकी सब इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है, तो आंसर ए होता है, आइसोकोरिक। और यहाँ कहा जा रहा है जितनी भी हीट एनर्जी दी गई है वो सब की सब वर्क डन में कन्वर्ट हुई है, तो वो प्रोसेस जो होता है वो आइसोथर्मल होता है।
ओके भाई, फिर इसके बाद जो है तो इसका करेक्ट आंसर जो था इस एमसीक्यू का वो सी था। 39, 1 kilowatt hour is equivalent by a factor dash in joule. 1 kilowatt hour कितने जूल के बराबर होता है? 39 का मुझे जल्दी से आंसर दें। 1 किलोवाट आवर कितने जूल के बराबर होता है? जल्दी से शाबाश आंसर दें। 1 kilowatt hour is equivalent by factor dash in joule. तो सबसे पहले सना की तरफ से आंसर करेक्ट आया है, बेहतरीन, 3.6 एक्सपोनेंट 6 जूल। तो 1 किलोवाट आवर बराबर होता है 3.6 एक्सपोनेंट 6 जूल जो है वो क्या है? D is the correct answer. चलो भाई, तो 2016 हो गया। अब हम आते हैं 2015 की तरफ। 2015 में मैं तलाश करता हूँ कि देखते हैं Heat के कौन से सवाल हैं। बल्कि 2015 से पहले जो है ये 2016 में KMDC और डाउ का टेस्ट जो है वो अलग-अलग हुआ था। तो KMDC की तरफ मैं आ जाता हूँ और उसमें तलाश करता हूँ कि Heat का कोई एमसीक्यू हो तो मिल जाए हमें। चलो भाई, दो बच्चों वाले सवाल हमें मिल गए हैं KMDC के पेपर में। If T1 is the temperature of the hot body and T2 is the temperature of the cold body, the efficiency of a Carnot engine is given by <clears throat> 24 का क्या आंसर होना चाहिए और साथ ही साथ 25 का भी आंसर दें। On Fahrenheit scale, lower point is marked 32 and upper point 212. Interval between them is equally divided into dash parts. शाबाश। तो 24 का क्या आंसर होना चाहिए, 25 का। तो 24 का सबसे पहले जो है वो करेक्ट आंसर जो है वो बहुत से बच्चों की तरफ से आया। सना हारून का कमेंट जो है वो उस पर नज़र में आया है, इससे पहले भी कुछ बच्चों का आंसर था। तो इसका करेक्ट आंसर 24 का है 1 minus T two over T one, ये इसका फॉर्मूला है। और 25 का, तो 24 का करेक्ट आंसर बी है, कार्नोट इंजन का फॉर्मूला। 25 में कहा जा रहा है कि लोअर पॉइंट 32 है और अपर पॉइंट 212 है, तो 212 में से 32 को माइनस कर दो तो आपके पास नंबर ऑफ डिवीजन आ जाते हैं 180। तो 25 का जो आंसर है, 25 का जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, 25 का जो करेक्ट आंसर है वो बी है, 180 इज द करेक्ट आंसर। चले भाई, इसके बाद हम बढ़ जाते हैं, इसके बाद हम बढ़ते हैं डाउ के 2015 के पेपर की तरफ, 2015 की तरफ हम आते हैं। 2015 में हमें एक सवाल मिल गया है जो कि चैप्टर 1 से रिलेटेड है। Kelvin is the unit of thermodynamic temperature which is dash of the thermodynamic temperature of the triple point of water. यहाँ केल्विन की डेफिनेशन की बात हो रही है और ये फर्स्ट ईयर फिजिक्स के चैप्टर नंबर 1 में बाकायदा ये डेफिनेशन लिखी हुई है कि Kelvin is a unit of thermodynamic temperature which is dash of the thermodynamic temperature of the triple point of water.
तो 17 का जो करेक्ट आंसर है वो क्या है? B one over twenty seven point two hundred seventy three point one six. B is correct answer. ये केल्विन की बाकायदा जो है वो डेफिनेशन है जो कि फर्स्ट ईयर फिजिक्स के चैप्टर नंबर वन में बाकायदा लिखी हुई है। फिर सी 2015 में मैं तलाश करता हूँ। ओके भाई, 2015 में और कोई एमसीक्यू जो है वो इससे रिलेटेड नहीं है। चलें अब हम 2015 के बाद हम 2014 की तरफ आ गए। आपके सामने है 2014 के पास पेपर की तरफ मैं आता हूँ और मैं तलाश करता हूँ। चले भाई 20, a steel rod has a length of 15 meter at a temperature of 30 degree centigrade. If the temperature is raised to 45 degree centigrade, the increase in its length is, alpha की वैल्यू दी गई है 1.1 एक्सपोनेंट माइनस फाइव केल्विन इनवर्स। एक स्टील रॉड है जिसकी लंबाई जो है वो 15 मीटर है और इसका दर्जा हरारत बताया जा रहा है 30 डिग्री सेंटीग्रेड है। हमें कहा जा रहा है कि if the temperature is raised to 45 degree centigrade, अगर हम 30 से 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक उसका टेम्परेचर कर देते हैं तो हमें कहा जा रहा है the increase in its length will be, हमें बताना है इंक्रीज इन लेंथ, क्या करना है हमें इंक्रीज इन लेंथ बताना है, लेंथ में कितनी तब्दीली आएगी, कितना इजाफा होगा, हमें वो बताना है। तो 20 का देखते हैं सबसे पहले करेक्ट आंसर किसकी तरफ से आता है, जल्दी से शाबाश। 20 का करेक्ट आंसर सबसे पहले किसकी तरफ से आता है हम उसकी बात करेंगे। तो किसी की भी तरफ नहीं आ रहा, मुझे लग रहा है कि शायद कल की तरह एरर तो नहीं आ गया, मुझे लग रहा है कल की तरह जो है वो एरर नहीं आया। चलो एरर नहीं आया तो सॉल्व कर रहे थे। चलो तो देखते हैं सबसे पहले किसकी तरफ आंसर आता है। 20 के आंसर की बात करते हैं तो बिलाल की तरफ से आंसर आया है डी, साइमा शेख ने ई कहा है, जल्दी शाबाश। अनाबिया की तरफ से डी, साइमा की तरफ से सी, मारिया इनायत की तरफ से बी। बाकी बच्चों जल्दी शाबाश। चलो भाई टाइम ओवर, अब मैं आपको बताता हूँ। 20 डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज की इनिशियल लेंथ दी गई है 15, अल्फा की वैल्यू दी गई है 1.1 एक्सपोनेंट माइनस फिफ्टी माइनस फाइव और चेंज इन टेम्परेचर जो आ रहा है ना 30 और 45 में कितना फ़र्क है 15 का। अब हमें पूछा जा रहा है इंक्रीज इन लेंथ मतलब डेल्टा एल की वैल्यू बतानी है। 15 को 15 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 225 आ जाता है, 225। अब 1.1 एक्सपोनेंट माइनस फाइव है ना, अब मुझे इतना पता है 225 को मैं 1.1 से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरा आंसर 225 के आसपास होगा।
अब देखो भाई, ये ऑप्शन बहुत ही दूर है, ये ऑप्शन बहुत ही दूर है, ये ऑप्शन बहुत दूर है, ये ऑप्शन बहुत छोटा है, तो एक ही मेरे पास ऑप्शन बचता है, वो क्या है, 247.5 एक्सपोनेंट माइनस फाइव मीटर। आपने एक्यूरेट आंसर लाने की कोशिश ही नहीं करनी। आपने देखा ना 225 है, 1.1 से मल्टीप्लाई करूंगा, 225 के आसपास जो भी वैल्यू है वो क्या है, हमारे इस एमसीक्यू का आंसर है। तो हमारे पास इसका आंसर क्या हो गया, डी। ये टेक्निक समझ में आ रही है बच्चों को? ये टेक्निक आपको समझ में आ रही है कैसे हो रहा है? जल्दी से अगर ये टेक्निक समझ में आ रही है तो कमेंट में जल्दी से एस लिखो, क्योंकि आपने अक्सर औकात एक्यूरेट आंसर निकालने की ज़रूरत नहीं होती, आपको सिर्फ पहचानना है। क्या करना है, आपने सिर्फ पहचानना है कि यार मुझे आसपास आंसर आ जाएगा ना, आंसर आसपास आ जाएगा तो एमसीक्यू सेलेक्ट, ऑप्शन सेलेक्ट करने में आसानी होगी। एक्यूरेट सॉल्व करोगे तो टाइम ज़ाया हो जाएगा, आसपास पता चल जाएगा, फौरन आंसर मार्क करके क्या करना है, आगे बढ़ना है। चले भाई 33 का मुझे जल्दी से आंसर दें, इसी 2014 की बात हो रही है, 33 का मुझे जल्दी आंसर दें। Kelvin, the unit of thermodynamic temperature is one of the thermodynamic temperature of the triple point of water. जल्दी शाबाश, 33 का आंसर दो। एग्जैक्ट सवाल जो है वो क्या हुआ है, रिपीट हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर हमारे पास क्या है, इसका करेक्ट फॉर्मूला हमारे पास जो है वो क्या है, C is the correct answer. चलो भाई गुड, सेम रिपीट सवाल था। अब हम आ जाते हैं 2013 की तरफ। तो डाउ के 2013 की तरफ मैं आ गया हूँ और 2013 के मैं फिजिक्स वाले पोर्शन में तलाश, याद रखिएगा 2013 डाउ की तारीख का सबसे मुश्किल पेपर था, तो उसमें मैं तलाश करता हूँ कि हमें कौन सा मिलता है। ओके भाई 31 की हम बात करते हैं। 31 में कहा जा रहा है the amount of heat at constant volume is equal to, constant volume पर हीट की अमाउंट जो भी देते हैं वो क्या है, A internal energy, B enthalpy, C entropy, D temperature और E pressure. The amount of heat at constant volume is equal is called as A internal energy, B enthalpy, C entropy, D temperature, E pressure. जल्दी से बताओ तो हमारे पास 31 का क्या आंसर आना चाहिए, जल्दी से शाबाश कमेंट में आंसर लिखें। तो कांस्टेंट वॉल्यूम पर हीट की अमाउंट जो भी दी जाती है वो क्या कहलाती है। तो अनाबिया खान का सबसे पहले करेक्ट आंसर आया है, फिर हफ्सा का, फिर असलम मुगल का, फिर सना हारून का, और वो आंसर क्या है, ए। 31 का जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, A internal energy. Constant volume पर वर्क डन नहीं होता भाई, कांस्टेंट वॉल्यूम पर वर्क डन नहीं होता। जितनी भी हीट एनर्जी दी जाती है वो पूरी की पूरी किस में कन्वर्ट हो जाती है, जितनी भी हीट एनर्जी दी जाती है वो पूरी की पूरी किस में कन्वर्ट हो जाती है, वो पूरी की पूरी इंटरनल एनर्जी में क्या हो जाती है, कन्वर्ट हो जाती है। तो इसमें हमने कहा the amount of heat at constant volume is called S, वो क्या कहलाती है, ए इंटरनल एनर्जी। जितनी भी हीट एनर्जी देंगे कांस्टेंट वॉल्यूम पर वो इंटरनल एनर्जी के बराबर होगी।
36, the internal energy of an object increases in an adiabatic process. Which of the following must be true regarding this process? हमें कहा जा रहा है कि इंटरनल एनर्जी जो है ना एक ऑब्जेक्ट की एडियाबैटिक प्रोसेस में उसमें इजाफा हो रहा है। Which of the following must be true regarding this process? इनमें से कौन सा प्रोसेस है जो एडियाबैटिक प्रोसेस के हवाले से ट्रू होगा? ए में कहा जा रहा है the kinetic energy of the system is changing, B में कहा जा रहा है the potential energy of the system is changing, C में कहा जा रहा है work is done on the system, D में कहा जा रहा है heat flow into the system, E में कहा जा रहा है no work is done on the system. जिसने हमारे हीट वाला लेक्चर अगर अच्छे से रिवाइज किया होगा उसे पता होगा कि एडियाबैटिक प्रोसेस में इंटरनल एनर्जी में इजाफा हो रहा है, इसका मतलब जो है इंटरनल एनर्जी में इजाफा हो रहा है, इसका मतलब टेम्परेचर में इजाफा हो रहा है। और टेम्परेचर में कैसे इजाफा हो रहा होगा, इंटरनल एनर्जी में कैसे इजाफा हो रहा होगा, लाजमी इसके ऊपर वर्क डन किया जाएगा। Work is done on the system. तो इस वक्त जो लाइव देखने वाले जितने भी स्टूडेंट हैं जिनको ये कॉन्सेप्ट क्लियर करना हो, आपने Sindh Board Teaching की प्लेलिस्ट पर जाना है और aptitude lecture of second year physics पर आ जाओगे और उसमें थर्मोडायनेमिक्स का जो लेक्चर होगा वो लाजमी देखिएगा और वो देखने के बाद आपको ये टॉपिक इतना आसान लगेगा कि आप मुझे दुआएं दोगे इंशाल्लाह। तो work is done on the system is the correct answer. 36 का जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, सी। इसी तरीके से इसी का 39, the temperature of a body at 100 degree centigrade is increased by delta theta as measured on the Celsius scale. How is the, how is this temperature change expressed on the Kelvin scale? हमें कहा जा रहा है एक बॉडी है, उसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेंटीग्रेड है और उसमें जो इजाफा हो रहा है वो डेल्टा थीटा के बराबर है सेल्सियस स्केल में। How is the temperature change express on the Kelvin scale? हमें कहा जा रहा है केल्विन स्केल में कितना चेंज आएगा। तो सबसे पहले आंसर जो दिया गया है रैंडम फन के नाम से एक आईडी है जिन्होंने ऑप्शन बी सेलेक्ट किया है, सना हारून ने बी कर सेलेक्ट किया है, आर क्रिएशन ने सी सेलेक्ट किया है और सही आंसर जो है वो सिर्फ और सिर्फ हफ्सा खान का है, वो डी है। यार इतने बच्चों वाले एमसीक्यू में तुम लोग फंस गए, अफसोस है। अगर याद रखिएगा जिन्होंने स्केल, अब देखो जो बच्चे इसमें कंफ्यूज हो रहे हैं ना, आपने Sindh Board Teaching की प्लेलिस्ट पर जाकर aptitude lecture of second year physics में स्केल्स ऑफ टेम्परेचर को समझना है। स्केल्स ऑफ टेम्परेचर वाले लेक्चर को अच्छे से समझिएगा, फिर इस एमसीक्यू के ऊपर ध्यान दोगे तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि भाई सेल्सियस में 100 डिग्री सेंटीग्रेड का इजाफा हो रहा है तो केल्विन में भी उतना ही इजाफा होगा। देखो भाई, the temperature of a body at 100 degree centigrade is increase by delta theta. Delta theta का इजाफा हो रहा है ना सेल्सियस में, तो केल्विन में भी कितना इजाफा होगा, डेल्टा थीटा।
क्योंकि नंबर ऑफ डिवीजन दोनों के क्या है, सेम है। नंबर ऑफ डिवीजन दोनों के सेम है, तो सेल्सियस में जितनी तब्दीली आती है केल्विन में भी उतनी ही तब्दीली आती है। तो 39 का हमारे पास जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, डी है। और ये 2013 का सबसे मुश्किल जो है वो पेपर था, उसमें ये बच्चों वाले सवाल भी मौजूद थे। तो 39 का करेक्ट आंसर हमारे पास क्या है, डी है। समझ में आया? ये लेक्चर लाजमी देखना है स्केल ऑफ टेम्परेचर का, तो फिर ये टॉपिक इतना आसान लगेगा कि आप दुआएं दोगे इंशाल्लाह। अब हम आ जाते हैं डाउ के 2012 वाले पेपर पे। 2012 डाउ के 2012 वाले पेपर पे आ गए और 2012 में हमारे पास एक एमसीक्यू आपके सामने मौजूद है। A system absorb 1000 joule of heat and deliver 600 joule of work while losing 100 joule of heat by conduction to the atmosphere. The change in the internal energy of the system will be A, B, C, D, E. चलो भाई, तो 2012 के एमसीक्यू नंबर 26 की हम बात करने जा रहे हैं कि एक सिस्टम जो है वो 1000 जूल की हीट एनर्जी एब्जॉर्ब करता है और वर्क डन करता है 600 जूल का। साथ ही साथ हीट एनर्जी जो लॉस होती है कंडक्शन के ज़रिए वो 100 जूल है और हमें कहा जा रहा है the change in the internal energy हमें क्या करना है, बताना है। तो 26 का करेक्ट आंसर जो है जानवी की तरफ से जो है वो सी है, आर क्रिएशन की तरफ से डी है, अनाबिया की तरफ से सी है, मारिया इनायत तो मुझे लग रहा है कि दुनिया में पैदा ही नहीं हुई, बी ऑप्शन पता नहीं कैसे तुम लोग तुक्के लगाते हो या पता नहीं कुछ तुम लोगों को आता ही नहीं है, what ever यार। सी डी ये लगाने वाले मुझे फिर भी लगता है कि कुछ ना कुछ पढ़ के मेहनत की भी उन्होंने, लेकिन जो ए बी के जो तुक्के लगा रहे हैं मुझे हैरत है कि यार ये एप्टीट्यूड टेस्ट कैसे देंगे। बिल्कुल ये तो केमिस्ट्री भी जिसने फर्स्ट ईयर की पढ़ी है ना वो भी बच्चा आंसर दे देगा। अब भाई मुझे ही समझाना पड़ेगा क्योंकि बिल्कुल ही पुअर आंसर। ओके, अब देखो भाई हीट एनर्जी जो है वो एब्जॉर्ब दे रहा है 1000 जूल, जबकि 100 जूल की हीट एनर्जी क्या हो गई है, लॉस हो गई। तो इसका मतलब सिस्टम को जो हीट एनर्जी मिली है वो कितनी मिली, सिस्टम को जो हीट एनर्जी एब्जॉर्ब हुई है वो कितनी है, 900। और इसी तरीके से और प्लस में रहेगी, हीट सप्लाई की जा रही है। वर्क डन जो है वो सिस्टम ने जो काम किया ना, वर्क डन जो सिस्टम काम कर रहा है वो कितना है, 600 जूल। और हमें कहा जा रहा है आप चेंज इन इंटरनल एनर्जी बताओ, जिसका फॉर्मूला है delta Q minus delta W. 900 में से हमें 600 माइनस करना है तो आंसर हमारे पास कितना आ जाएगा, 300 जूल। हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा, 300 जूल हमारे पास क्या होगा, 300 जूल हमारे पास क्या होगा, इसका आंसर है। 26 का करेक्ट आंसर हमारे पास क्या है, सी 300 जूल।
चले भाई इसका आंसर दें। The equation delta U equal to delta Q refers to, ये इक्वेशन है हमारे पास 36 की कि डेल्टा यू जो है वो बराबर है डेल्टा क्यू के, रेफर्स टू, ये किस प्रोसेस की तरफ निशानदही कर रही है। 2012 की हम बात करने जा रहे हैं, शाबाश। तो क्या आंसर होना चाहिए? तो सबसे पहले इस एमसीक्यू के गलत आंसर देने का एजाज़ जो है वो हासिल हुआ है शबाना को, मुबारक हो। शबाना सलीम ने पहले ऑप्शन ए कहा तो मैंने इसको दाद दी और फिर आइसोथर्मल लिखकर इसने तस्दीक कर दी कि इसने कंफर्म गलत आंसर दिया है। कॉन्ग्रेचुलेशंस। ओके भाई, तो हफ्सा खान की तरफ से इसका आंसर जो है वो करेक्ट आया है। तो ये इक्वेशन जो दी गई है ना, the equation delta U equal to delta Q, ये इक्वेशन शो कर रही है कि जितनी भी हीट एनर्जी दे रहे हैं ना भाई, जितनी भी हीट एनर्जी दे रहे हैं वो पूरी की पूरी इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है। वर्क डन तो नहीं हो रहा, वर्क डन तो यहाँ जीरो के बराबर हो रहा है क्योंकि हीट जितनी भी सप्लाई की गई है वो पूरी की पूरी इंटरनल एनर्जी में क्या हो रही है, कन्वर्ट हो रही है। लिहाजा यहाँ वर्क डन नहीं हो रहा, लिहाजा यहाँ वर्क डन नहीं हो रहा, तो इसका मतलब वर्क डन किसमें जीरो के बराबर होता है? वर्क डन जो जीरो के बराबर होता है वो आइसोकोरिक प्रोसेस में होता है। तो आइसोकोरिक प्रोसेस में वर्क डन जो होता है वो जीरो के बराबर होता है। तो मैं आपको सजेशन यही दूंगा कि देखो इसके एमसीक्यू ज़्यादा है ना, तो गौर से सुनिएगा कि आपने जो है वो इसके सेशन टू से पहले पहले जो है ना आपने Sindh Board Teaching की प्लेलिस्ट पर जाकर सेकेंड ईयर फिजिक्स के एप्टीट्यूड के सारे लेक्चर अच्छे से रिवाइज करने हैं। उसमें कई टेक्निक्स हैं, कई कॉन्सेप्चुअल पॉइंट है। डेरिवेशन के रट्टे मारकर तुम लोग जब एमसीक्यू सॉल्व करने आते हो तो परफॉर्मेंस बिल्कुल ही पुअर होती है। तो कॉन्सेप्चुअल क्या क्या पॉइंट होते हैं वो आपने रिवाइज करने। मैंने तो लेक्चर अपलोड करके रखा हुआ है, इल्म मैंने जो है वो अपलोड किया हुआ है। अब कौन कितना हासिल करना चाहता है वो आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है। सही है भाई। तो इतने बेसिक बेसिक एमसीक्यू के आंसर गलत आ रहे हैं तो उन तमाम बच्चों को जो है वो इस चैप्टर 11 के सेशन 2 से पहले पहले अच्छी तैयारी करके आनी है, क्योंकि आज लाइन से गलत सलत आंसर देने का सिलसिला जारी है। तो किस रिवाइज नहीं किया तो गलती किसकी है? आप लोगों की है। और याद रखना जो लापरवाह होता है वो सारी ज़िंदगी लापरवाह रहता है, तो इसीलिए लापरवाही की आदत आपने छोड़नी है, अच्छे बच्चे बनकर रिवाइज करना है। चले भाई, तो 2011 आपके सामने, 2011 के पेपर आपके सामने हैं और मैं इसमें तलाश करता हूँ कि हमारे पास कौन सा एमसीक्यू है। जैसे चले भाई 26, A system absorbed 2000 joule of heat and delivered 1200 joule of work. While losing 200 joule of heat by conduction to the atmosphere, the change in the internal energy of the system is. एक सिस्टम है जो एब्जॉर्ब कर रहा है 2000 जूल की हीट एनर्जी और डिलीवर कर रहा है 1200 जूल का वर्क डन। हमें कहा जा रहा है while losing 200 joule of heat by conduction to the atmosphere, heat energy जो लॉस हो रही है वो कितनी है, 200। The change in the internal energy of the system is, हमें बताना है चेंज इन इंटरनल एनर्जी। देखते हैं कौन इस एमसीक्यू का आंसर सबसे पहले देता है।
तो सबसे पहले इसका आंसर जो है वो आर क्रिएशन, अनाबिया, हाजरा और सना की तरफ से जो है वो सना हारून रशीद की तरफ से जो है वो आंसर जो है वो करेक्ट आया है। फिर इसके बाद शिफा, आयशा, आर क्रिएशन और भी बच्चे। अब जिनसे नहीं हुआ उनको मैं बताता हूँ क्या कह रहा है। भाई हीट एनर्जी जो दी गई ना दो दो हज़ार जूल है और वर्क डन बारह सौ का है। हीट एनर्जी जो लॉस हो गई वो दो सौ है, तो इसका मतलब जो है वो सिस्टम को दो हज़ार जूल की हीट एनर्जी नहीं मिली, अट्ठारह सौ जूल मिली है, क्योंकि दो सौ तो ज़ाया हो गई। तो हीट एनर्जी की वैल्यू जो है वो कितनी हो गई, अट्ठारह सौ जूल। और वर्क डन जो है वो कितना है, बारह सौ के बराबर। वर्क डन सिस्टम काम करके दे रहा है। ओके भाई, हमें कहा जा रहा है चेंज इन इंटरनल एनर्जी बताना है, डेल्टा क्यू माइनस डब्ल्यू। तो 1800 में से मैंने 1200 माइनस किया है तो 600 जूल का मेरे पास क्या है, 600 जूल का मेरे पास आंसर है। तो ये हमारे पास क्या था, 1800, 1200 और ये 600 जूल। तो इसका करेक्ट आंसर हमारे पास क्या है, 26 का करेक्ट आंसर है बी 600 जूल। 27 की हम बात करते हैं, the efficiency of the Carnot engine working between 150 degree centigrade and 50 degree centigrade is. हमें इफिशियंसी बतानी है बगैर कैलकुलेटर के, नो चीटिंग। इफिशियंसी बतानी है कार्नोट इंजन की जो कि काम कर रहा है 150 डिग्री सेंटीग्रेड और 50 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान। 27 की बात हो रही है, देखते हैं कौन करेक्ट आंसर देता है। देखो कितना खतरनाक रट्टा लगा हुआ होता है, सोल्व नहीं करना होता, बस बताना होता है कि ये बुक के आंसर है। मैं अब भी कह रहा हूँ कि रट्टा लगाने वाले बच्चों का एप्टीट्यूड टेस्ट में दूर दूर से कोई काम नहीं है। आप जस्ट सोल्व करने पे ध्यान दिया करें, ये ना बताएं कि रट्टा कहाँ से लगाया हुआ आपने। बिल्कुल इट्स क्वाइट इरिटेटिंग। चलें, तो अब तक किसी ने आंसर नहीं दिया। ओके भाई, सिवाय रट्टा लगाने वालों के। हफ्सा खान ने सिर्फ सी कहा है। चले अब देखो भाई, इफिशियंसी का फॉर्मूला समझने पे ध्यान आएगा ना भाई। इफिशियंसी हमारे पास बराबर है one minus T two over T one. हमें मालूम है टी टू लो टेम्परेचर होता है और टी वन हाई टेम्परेचर है। तो हमारे पास टी टू जो है लो टेम्परेचर जो है, गौर से सुनिएगा, टी टू हमारे पास जो है वो लो टेम्परेचर है ना। लो टेम्परेचर हमें कितना दिया हुआ है यहाँ इस सवाल में, फिफ्टी। तो फिफ्टी को मैं केल्विन में कन्वर्ट करता हूँ, टू सेवेंटी थ्री प्लस करूँगा तो कितना हो जाएगा, थ्री ट्वेंटी थ्री। और इसी तरीके से टी वन हमारे पास जो है वन फिफ्टी है ना, तो वन फिफ्टी में टू सेवेंटी थ्री प्लस करूँगा तो ये हो जाता है फोर ट्वेंटी थ्री, मल्टीप्लाई बाई ये हो जाएगा हंड्रेड। अब ये क्या है, थ्री ट्वेंटी थ्री को मैं फोर ट्वेंटी थ्री से डिवाइड करता हूँ तो मुझे अंदाज़ा है कि अप्रॉक्सीमेट फोर अपॉइंट थ्री का रेशो आएगा, क्योंकि ऊपर तीन सौ है नीचे चार सौ है, रफ रीडिंग। अब वन में से जब मैं इसको क्या करता हूँ, माइनस करता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, फोर एल सी एम आ जाएगा। अब ये मल्टीप्लाई बाय फोर होगा, यहाँ फोर ही है तो ये वन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर माइनस वन।
एक मिनट, तो यहाँ हमने कहा कि ये फोर हो गया और ये मल्टीप्लाई बाय वन हुआ तो ये सॉरी ये थ्री हुआ, तो फोर माइनस थ्री हो जाएगा one upon four multiply by hundred. One upon four हमारे पास बराबर होता है ज़ीरो पॉइंट टू फाइव के, और ज़ीरो पॉइंट टू फाइव को मैं हंड्रेड से मल्टीप्लाई करता हूँ तो अप्रोक्सीमेट वैल्यू आ जाती है ट्वेंटी फाइव परसेंट। कितनी आ जाती है? ट्वेंटी फाइव परसेंट। इसका मतलब मुझे पता है कि मेरा आंसर पच्चीस परसेंट के आसपास है, क्योंकि मैंने यहाँ थ्री ट्वेंटी थ्री को फोर ट्वेंटी थ्री से अप्रोक्सीमेट जो है वो डिवाइड किया है, तो मुझे इतना पता है कि मेरा आंसर पच्चीस परसेंट के आसपास है। तो ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास जो मेरे पास वैल्यू है सबसे करीब तर वो twenty three point six percent है, जो कि हमारे इस न्यूमेरिकल का आंसर है। तो मैंने एक्यूरेट सॉल्व करने में टाइम वेस्ट नहीं किया और अप्रोक्सीमेट करते हुए मैंने क्या कर लिया है, इस एमसीक्यू का सही आंसर तलाश किया। अगर ये समझ में आया तो कमेंट में जल्दी से लिखो ताकि हम आगे बढ़ सकें, क्योंकि जवाब उन्होंने ही दिया है जिनका आंसर रट्टा लगा हुआ था। तो जो इस वक्त बाकी बच्चे हैं, अगर उनको ये टेक्निक समझ में आई है कि एक्यूरेट आंसर की ज़रूरत नहीं है, हमें अप्रोक्सीमेट निकालना होता है बगैर कैलकुलेटर के, और हमें क्या करना होता है, उसका आंसर देना होता है। तो हमारे पास इसका जो करेक्ट आंसर जो था वो क्या था, twenty three point six percent. फिर आ जाते हैं थर्टी वन की तरफ। An electric kettle of 150 watt rating boils a certain quantity of water in 5 minutes. The heat which is generated for boiling this water is, हमें कहा जा रहा है कि इलेक्ट्रिक कीटल है जिसका पावर बताया जा रहा है 150 वॉट है, और हमें यहाँ हम बात करेंगे कि वो पाँच मिनट में जो है वो क्या कर रहा है, जो है वो पानी जो है वो प्रोवाइड कर रहा है, बॉयल कर रहा है। हमें कहा जा रहा है कि हीट कितनी जनरेट होगी। शाबाश, जल्दी से इसका आंसर कौन देता है? थर्टी वन की बात हो रही है, कौन आंसर देता है? MCQ number thirty one, Dow University of Health Science 2011। Dow के 2011 के सवाल पूछा गया है एमसीक्यू नंबर थर्टी वन का। देखते हैं सबसे पहले करेक्ट आंसर किसकी तरफ से आता है। नहीं आ रहा तो फिर मैं सोल्व करवाऊंगा। आइए थर्टी वन का सबसे पहले गलत सलत आंसर दिया है जानवी ने। जो रट्टा लगा हुआ होता है उसका आंसर सही आता है, सॉल्व करने वाले सवाल में उनका आंसर हमेशा गलत होता है। चले भाई, तो बाकी बच्चों का ए आंसर आया और ए वाले तमाम बच्चे जो है वो करेक्ट है। अब देखो भाई ये कैसे सॉल्व हुआ। हमारे पास पावर बराबर होता है डब्ल्यू अपॉन टी ना, वर्क डन अपॉन टी, जबकि हमें मालूम है वर्क और एनर्जी एक ही चीज़ है और हीट जो है वो एनर्जी की क्या है, एक फॉर्म है। तो पावर बराबर हो जाएगा क्यू अपॉन टी। अब पावर हमें जो दिया गया इस सवाल में पंद्रह सौ दिया गया है, पावर कितना दिया गया पंद्रह सौ, टाइम दिया गया पाँच मिनट, तो ये हो गया पंद्रह सौ Q time जो हमारे पास जो दिया गया है वो पाँच मिनट है, तो मैं इसको सिक्सटी से मल्टीप्लाई करूँगा, ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड, तो थ्री हंड्रेड वहाँ चला गया। पंद्रह सौ मल्टीप्लाई बाई थ्री हंड्रेड मल्टीप्लाई करते हैं तो ये कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव, चार ज़ीरो हैं तो एक्सपोनेंट फोर जूल हमारे पास, तो forty five, forty five exponent four joule हमारे पास क्या होगा, आंसर होगा। फोर्टी फाइव एक्सपोनेंट फोर जूल क्या होगा हमारे पास, इसका आंसर है। तो A is the correct answer, A is the correct answer. अगर ये एमसीक्यू समझ में आया तो कमेंट में जल्दी से यस लिखो ताकि हम आगे बढ़ जाएं। अगर ये एमसीक्यू समझ में आया है तो कमेंट में जल्दी से यस लिखो ताकि हम आगे की तरफ बढ़ सकें। चले भाई, तो बहुत ही इजी सवाल था, बाकी बच्चे रिप्लाई नहीं कर रहे, शाबाश जल्दी बताओ। अगर ये समझ में आया तो कमेंट में जल्दी से यस लिखो ताकि हम आगे बढ़ सकें। यानी इतने सारे छुपे रुस्तम बैठे थे, सबने यस यस में जवाब आया, आंसर एमसीक्यू का नहीं आ रहा था। चलो कोई बात नहीं, सीखना जो है वो मकसद है, रट्टा लगाना मकसद नहीं है हमारा। नहीं हो रहा था सॉल्व, कोई बात नहीं, मैंने समझाया, समझ में आ गया, चलो गुड, वेरी वेरी गुड। चलो भाई, अब हम आते हैं दो हज़ार दस वाले पेपर की तरफ। दो हज़ार दस का पहला सवाल MCQ. A system absorbed thousand joule of heat and delivered six hundred joule of work while losing hundred joule of heat by conduction to the atmosphere. Calculate the change in the internal energy of the system. एक सिस्टम है जो हज़ार जूल की हीट एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहा है, वर्क डन छह सौ जूल का प्रोवाइड कर रहा है और हंड्रेड जूल की हीट एनर्जी जो है वो क्या हो रही है, लॉस हो रही है। तो हमें कहा जा रहा है calculate the change in the internal energy of the system. बिल्कुल प्लेलिस्ट में जाएगा बेटा, प्लेलिस्ट पास पेपर की एक अलग से बनेगी, इसमें डालेंगे इंशाल्लाह। क्या आंसर होना चाहिए? रिपीटेड सवाल है भाई, ये सेम वैल्यू के साथ रिपीट हुआ है, इसका तो फौरन फौरन आंसर आना चाहिए। जल्दी इलेवन का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? ओके भाई, तमाम बच्चों की तरफ से आंसर जो है वो डी आया है और वो बिल्कुल सही है, थ्री हंड्रेड जूल। ये एग्जैक्ट सवाल जो है वो रिपीट हुआ है। याद रहे हमारा जो फर्स्ट ईयर फिजिक्स का जो सेशन था ना, जो इस बार हमने कंडक्ट किया था, उसमें तेरह एमसीक्यू एग्जैक्ट रिपीट आए। इस बार के एप्टीट्यूड टेस्ट में फर्स्ट ईयर फिजिक्स के तकरीबन हमने नौ सौ से हज़ार एमसीक्यू बाकायदा डिस्कस किए हैं और वो सत्ताईस लेक्चर प्ले लिस्ट में जो है वो अब भी आपके पास सेव हैं, तो वो डिस्कशन का आप हिस्सा बन सकते हो। और इस साल के एप्टीट्यूड टेस्ट में उनमें से तेरह एमसीक्यू एग्जैक्ट रिपीट होकर आए। तो सेम आप देख रहे हो कि पास पेपर जब हम सॉल्व कर रहे हैं तो कुछ कुछ एमसीक्यू क्या हो जाते हैं, रिपीट हो जाते हैं। तो जिन्होंने उन लाइव सेशन को अटेंड किया था उनके दूसरे स्टूडेंट के मुकाबले में कुछ एमसीक्यू लाजमी लाजमी ज़्यादा सही हुए। चलो भाई, दो हज़ार दस के एमसीक्यू नंबर ट्वेंटी फाइव की तरफ हम आ जाते हैं। One British thermal unit equal to, One British thermal is equal to A B C D E. तो 25 का मुझे जल्दी से आंसर बताओ क्या आना चाहिए। 25 का मुझे जल्दी से आंसर बताओ। One British thermal unit is equal to, तमाम बच्चों ने सही आंसर दिया है, बिल्कुल बच्चों वाला सवाल है। 1055 जूल, 1055 जूल, शाबाश। अब मैं आ जाता हूँ 2009 की तरफ, और 2009 जो है भाई लम्स, लम्स का पेपर है, Liaquat university of medical health sciences 2009 की हम बात करते हैं। तो 2009 में देखते हैं कौन सा सवाल आया है। तो 29, Recently, the phenomena of superconductivity has been observed at 95 Kelvin. This temperature is nearly equal to. हमें कहा जा रहा है कि एक फिनोमिना है जिसको कहते हैं सुपर कंडक्टिविटी, और सुपर कंडक्टिविटी का जो फिनोमिना होता है ये 95 केल्विन पर होता है। हमें कहा जा रहा है this temperature is nearly equal to, ये 95 केल्विन जो है ये टेम्परेचर किसके बराबर है। पांच ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, आपने क्या करना है, केल्विन और फ़ारेनहाइट के रिलेशन वाला फॉर्मूला क्या करना है, अप्लाई करना है। सॉल्व करोगे आपके पास आंसर आ जाएगा A minus two eighty eight degree Fahrenheit. 95 Kelvin को आप फॉर्मूले में पुट करोगे और सॉल्व करोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा A minus two eighty eight degree Fahrenheit, जो कि इसका आंसर होगा, जो कि आपने बाद में भी सॉल्व कर सकते हैं। फिर जो है वो 2009 की तरफ जाते हैं, क्योंकि डिनर का टाइम हो गया है और मुझे जाना भी है, तो इसका सेशन 1 जो है वो डाउ के 2009 के पेपर को हम सॉल्व करके ख़त्म करेंगे। 2013 के बाद सबसे मुश्किल तरीन जो पेपर था ना वो 2009 का था। तो 2009 में कहा जा रहा है the first law of thermodynamics may be written as delta U equal to Q plus W, where delta U is the increase in internal energy of the system, Q is the heat transfer to the system, and W is the external work done on the system. Which of the following, which of the following is correct for the case of an isothermal expansion of an ideal gas? शाबाश, इनमें से कौन सी इक्वेशन है जो आइसोथर्मल को रिप्रेजेंट कर रही है? शॉर्ट, खत्म। एक इक्वेशन है जो कि आइसोथर्मल को शो कर रही है, तो मुझे जल्दी से 2009 के एमसीक्यू नंबर 6 का मुझे आंसर दीजिएगा। शाबाश, नंबर 6 का क्या आंसर है, जल्दी।
तो शिफा, फातिमा, निदा, स्टाइलिश जानवी, सना हारून, बिल्कुल delta U equal to zero किसे शो करता है? आइसोथर्मल प्रोसेस को रिप्रेजेंट करता है। तो C is the correct answer. एक और एमसीक्यू हम डिस्कस कर लेते हैं और आज के इस लाइव सेशन को हम एंड करेंगे ताकि इसके सेशन टू में बच्चे पढ़ कर आएँ, अच्छे से स्टडी करके आएंगे। सही है भाई, u equal to zero नहीं होता, delta U equal to zero होता है। Shabana Saleem, U equal to zero नहीं होता। U equal to zero का मतलब internal energy zero, delta U equal to zero का मतलब इंटरनल एनर्जी कांस्टेंट, दोनों में ज़मीन और आसमान का फर्क है। चले भाई, तो 17 की हम बात करते हैं। The quantity of heat required to raise the temperature of one mole of a substance through one Kelvin and its unit are joule per mole per Kelvin is called. एक क्वांटिटी है हीट की जो कि टेम्परेचर को रेस की बात हो रही है, एक मोल को एक केल्विन तक बढ़ाना है और उसकी यूनिट जो है वो जूल पर मोल पर केल्विन है, उसे क्या कहते हैं? तो 17 का सबसे पहले करेक्ट आंसर जो आया है वो सना हारून रशीद की तरफ से आया है और वो बी है एमसीक्यू, मोलर स्पेसिफिक हीट। क्या आंसर है? मोलर स्पेसिफिक हीट जो है हमारे पास क्या है, इस एमसीक्यू का करेक्ट आंसर है। तो आज का लाइव सेशन जो है वो थोड़ा सा मायूस कुन रहा क्योंकि बच्चों की पार्टिसिपेशन एक तो स्लो रही, जल्दी से आंसर नहीं थे, और दूसरा ये था कि आंसर गलत सलत देने वालों की तादाद जो थी वो आज के लाइव सेशन में बहुत ज़्यादा थी। तो 2009 से यहीं से हम आगे जो है वो सेशन टू में कंटिन्यू करेंगे। तो कोशिश हमारी होती है कि हर सैटरडे और संडे में हम एप्टीट्यूड की बाकायदा क्लासेस ले रहे होते हैं, बाकी के दिन में हम बायोलॉजी और फिज़िक्स की डेरिवेशंस और न्यूमेरिकल पर हम फोकस कर रहे होते हैं। तो आपने क्या करना है, एप्टीट्यूड की तैयारी जो है वो अच्छे से करके रखनी है ताकि अगला इसका जो पार्ट हो उसमें कोई परेशानी ना हो। सही है भाई। तो एक ने कहा, शीन खान ने कहा कि सर डीपीटी का टेस्ट देना है जेएसए में। बेटा बिल्कुल थका हुआ टेस्ट होगा, ये डाउ का टेस्ट है, एमबीबीएस का टेस्ट सबसे मुश्किल होता है, तो इन एमसीक्यू की तैयारी कर लो। तो डीपीटी और ये बाकी फील्ड के टेस्ट जो होंगे वो बिल्कुल ईजी होते हैं, इसमें कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो आज का मैन ऑफ द मैच जो है वो हाँ है, बिल्कुल है। तो आज की इस सेशन का जो मैन ऑफ द मैच है वो एक ही भाई, तीन नहीं हम करते हैं। तो मेरी जो नज़र जिस पे पड़ी ना कि आज आज का मैन ऑफ द मैच जो है वो हम देखते हैं कौन है। चलो भाई मैं नाम लिखने जा रहा हूँ, अच्छी से राइटिंग में लिखता हूँ मैं। तो आज के इस सेशन का मैन ऑफ द मैच जो है इसका नाम मैं लिखने जा रहा हूँ, जिन्होंने सबसे तेज़ी से आंसर दिया है।
उम्मीद है कि वो लाइव देख रहे होंगे। क्या नाम है आज के इस लाइव सेशन का मैन ऑफ द मैच हमारे पास कौन है? सना हारून रशीद। क्योंकि मैंने इनके एमसीक्यू बहुत बार देखे कि उनका आंसर जो है वो सबसे पहले आया, तो आज का इस लाइव सेशन के मैन ऑफ द मैच जो मेरे हिसाब से, मैं ये नहीं कह रहा कि मैं सौ परसेंट करेक्ट हूँ और बाकी जो है वो गलत है, ऐसा नहीं है। तो किसी ने एंड में कहा, वैसे तो मैं भूल गया था मैन ऑफ द मैच के लिए, लेकिन आ, तो किसी ने कहा तो मुझे याद आ गया। तो मैन ऑफ द मैच आज के सेशन का जो है वो सना हारून रशीद है। चलो आप लोग सब कॉन्ग्रेचुलेशन कह रहे हैं तो मैं भी कॉन्ग्रेचुलेशन लिख देता हूँ। सही है भाई, कॉन्ग्रेचुलेशन। तो आज के इस लाइव सेशन सना हारून रशीद कॉन्ग्रेचुलेशंस। तो थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज़। आज के सेशन को हम एंड करते हैं। ओके भाई।